उत्र पर्देश के हर्दोई के शहाबाद इलाके में दो लोगों की रिपोर्ट करोना पोजिटिव आने के बाद हड़ कम्प मच गया है नगरपाली का शहाबाद ने सम्बंदित इलाकों को सीज़ किया है और लोगों से घरों में रहने की अफील भी की है जिले में पोजिटिव लोगों की संख्या 22 हो गई है और सबसे अधिक शहाबाद इलाके के ही है गुरवार को जिले में दो और लोगों की करोना रिपोर्ट पोजिटिव आने से हड़कम बचा हुआ है Medical College से आई जांच रिपोर्ट में दो और करोना मरीजों के संक्रमित होने की फुस्ची हुई है यह दोनों मरीज कोटवाली शहाबाद के शेतर गराम काला गाडा और गड़ी खुर्द के रहने वाले हैं यह दोनों संक्रमित प्रवासी मजदूर हैं करोना पॉस्टिव मरीज की जानकारी शहाबाद परिशासन को जैसे ही हुई एक्शन मोड में आते हुए अधिशासी अधिकारी ने अपनी टीम के साथ पहुँचकर महले को सील कर दिया पूरे महले को सेनिटाइज करवाया हर दोई से समधाता शाहिद अली के रिपार्ट अभी उप्तिलात कारी महले द्वारा जानकारी मिली यह महले में एक कोरोना पॉस्टिव आया है पहले ही अल्ला पूर सदी खेल और के ज्यानी में दो जगे आ चुके हैं और आज इस महले में एक और पॉस्टिव केस आया है इसलिए यह तीसरी जगे है जहां पर हम लोग इसको महले को पूरी तरह से लॉप कर रहे हैं और लोगों से अपील कर रहे हैं कि गोरों से न निकले सो उसर डिस्टेंसिंग का पालन करें और मास्क गमछा या कोई रुमाल चेहरे पर अवस लगा कर निकलें क्योंकि इस पर हम लोग जुर्माना भी कर रहे हैं जलादकारी महुदे का बहुत सक्त निर्देश है कि मास्क के बिना कोई भी अगर निकलता है तो उस पर तदकाल जुर्माना किया रहे है ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल आइकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वादी झाल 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 झाल